कि अब मुझे दूसरा डीटेल्स भी रखना है एक तो मैंने एक प्रोपर्टी मैंने रख लिया ने अब मुझे नेम के साथ मोबाइल नंबर भी लखना है तो यहां पर मोबाइल नंबर कर लूँगा और यहां पर मैंने मोबाइल नंबर डाला तो इंटीजर है नंबर है तो सीधा लिख सकते हैं लेकिन इस ट्रिंग है तो हमें डबल कोट में देना परेगा और मान लिजे कि बुलियन वैल्यू है तो क्या करेंगे तो उसके लिए सीधा हम तूप फॉल्स लिख देंगे जैसे इस एक मतलब एक्टिव है बनगा अब मैंने जो यहां पे लिख दिया ऐसा अभी मैं इसको जैसे ही मैं चलाओंगा तो आप देखेंगे एक छोटा सा एरर आ जाएगा तो इसका मतलब यह है कि हमने सेपरेट नहीं करा है सेपरेट करने के लिए हमें कौमा देना पड़ेगा आपन कों सा परोपर्टी नेम परोपर्टी नेम हैं को की कह लिखे और की कहे लिखें तो प्रतेग प्रॉपर्टी और प्रते की ह्ईलिओ को हम कौमा के साथ करेंगे करना ही पड़ेगा और आंखरी में जो प्रोपर्टी होगा उसमें कॉमा देने का हमें जरूरत नहीं है दे देंगे तो क्या होगा मैंने दे दिया आप देख लिए और जैसे ही दे दिया कुछ एरर नहीं दिया कुछ बात नहीं फर मैं कहा है कि रहा हूं कि यह है रहा है क्या क्या रहा है रहा है और में क्या होता है deceived अलग अलग data होता है इसमें student जो है वो तो person हो गया लेकिन उसका ये प्रोपर्टी हो गया और और एयरे में क्या होगा कि आरे में similar type का data होगा है इसमें तो similar type नहीं स्थुडेंट के करेक्ट सही कह रहा है अरे देखते हैं थोड़े देर में तो जो है क्लियर होंगे आखरी में जो है सेमी कॉमा नहीं दिया जाता है ले लिया मतलब कि नए जावा स्क्रिप्ट के अकॉर्ड इसको कोई समस्या नहीं है तो इतना तो प्रिंट हो गया हमारा अब दूसरा मुझे बनाना है ondo क्या करेंगे मैं क्योंपी पेस्टी सको कर सकता हूं ऐसे यहां पर करदूंगा इस्टूडेंट One और इसको भी अगर मैं प्रिंट करूंगा तो यह प्रिंट हो जाएगा मैंने प्रिंट करा तो दोनों प्रिंट हो गया डीटल पर एक ही परशन का है तो यहां पे मैं कुछ बदल देता भूं सियाम कर देता हूं, इसका कुछ फो नमबर भी बदल देते हैं इसको कर देते हैं, फाल्स, मैंने चेंज कर दिया तू आगें आया तो इस तरह से आप कर लेंगे मैं क्या करता हूँ इसको हटा देता हूँ और मान लिजे जैसे आप कोई student का name चाहिए तो यहाँ पर क्या करेंगे dot लगाके name एकसेस कर लेंगे तो name मिल जाएगा आपको name आगया सिर्फ अब name के साथ यहीं पर dot लगाके mobile कर लेंगे तो mobile आजाएगा mobile नमबर आगया तो इसमें क्या होगा इस student पर dot लगाके एकसेस करेंगे इन प्रोपर्टी को की का नाम देंगे mobile नमबर name, executive तो उसी के related details आएगा student 1 का कर देंगे यहाँ पर student 1 का आजाएगा दूसरे object का आजाएगा तो यहाँ पर हमने क्या किया कि दू student बना लिया एक student यह है एक student यह है इसी तरह से बना लेंगे अब question यह है इधर कि इधर तो हम data एकसेस कर लेंगे क्या हम और प्रोपर्टी सेट कर सकते हैं इसमें जैसे यहाँ पर आया और आने के बाद मैंने क्या किया dot लगा दिया और यहाँ पर फिर दे दिया class या फिर c-o-u-r-a-c और यहाँ पर colon दिया या equal to assign दिया मैंने और यहाँ पर कुछ डाल देता हूँ semi colon मेरा आदत है इसलिए मैं दे देता हूँ कभी जब है इसे पर mandatory नहीं है पहले था अब नहीं रहा गया कि अन्हें ऐसे कर दिया आप देखते हैं क्या यह काम करेगा आप कि दहर आ जाएगी है और यह देख लीजिए courses में जो है जुड़ गया है mca मान लीजिए नेम है यहाँ पर मैं आता हूँ नीचे कि इसका मैं वैल्यू चेंज करना चाह रहा हूँ में नेम का डेटा चेंज हो चुक थो है कि पहले कुछ और था अब कुछ आप और हो गया का यहाँ पर मैंने स्याम डाला था अब यापर नियंस समीथ हो गया तो यहां पर मैंने लेट के सहायता से मैंने वेरियेवल बनाए तो इस सारे समस्याओं का सामना करना पड़ा है मैं इन दोनों को कमेंट कर देता हूँ इधर और यहां पर लेट के जिगह पर कॉंश्ट कर दूँगा अब कॉंश्ट कर दूँगा तो डेटा तो सेम जैसा पहले प्रिंट होता था वैसे ही प्रिंट होगा परन्तु मैं क्या करूंगा अन कमेंट किया कोर्स को अब मैं यहां पर आया अब इसको भी मैं अन कमेंट कर देता हूं अब आप देख लीजिए कि कि यह देख लीजिए तो यह उमीद है क्लियर हो जाया हो गया होगा इसमें अगर आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं इसको मैं हटा देता हूँ यहां पर ऐसे दे दीजिए यहां पर लिख दूँगा F I R S T Space और Name इस तरह से आप Space नहीं दे सकते जनरली लेकिन Space देना है तो आपको इस तरह से एकसिस करना पड़ेगा Console.log और मैं Print कर दोँगा एकसिस करना है तो भी हमें Square Bracket के साथ करना पड़ेगा एकसिस इसको मैं Explain कर देता हूँ यह देखिए First Name आ गया है First Name आ गया अब इसको हमें एकसिस करना है तो Dot के साथ तो एकसिस करना ही सकते हैं इसको एकसिस कैसे करेंगे Square Bracket के साथ ही एकसिस होगा यह इस तरह से भी हम नाम लिख सकते हैं और एकसिस कर सकते हैं तो इस तरह से आप एक काम कर लेंगे मैं इनको क्या करता हूँ Delete कर देता हूँ मैं इसको कुछ Time Copy कर लेता हूँ या फिर इसको भी रहने देता हूँ कुछ इसके method हैं मैं वो दिखा देता हूँ आपको क्या method है सारे method तो मैं नहीं बता रहा हूँ एक-दो method आपको बता दे रहा हूँ जैसे अब्जेक्ट डॉट कीज ऐसे करा मैंने और यहां पर क्या दे दूँगा इस्टूडेंट पुडेंट मैंने दे दिया यहां पर अब आप देखिएगा होगा यह कि जो भी हमारा कीज होगा total वो सारा की हमें निकाल के दे दिया array के फॉब में एक array बनाया internally उसमें और जितना भी की था हमारा वो सब की दे दिया हमें तो object का की है आप चाहें तो value निकाल सकते हैं कैसे value के मदद से values कर देंगे values करेंगे तो क्या होगा सारा values हमें निकाल करके दे देगा पहले बार में object का की method चलाया मैंने तो की दे दिया हमें सारा और value method चलाया तो value दे दिया simple सी बात है अबजेक्ट आप टाइप करें सिधा कंसोल पे और डॉट लगाईए और यहां पे बहुत सारा method मेरी तो जो मैं value method इस्तिमाल कर रहा था वो यह वाला है की method इस्तिमाल कर रहा था वो यह वाला है यहां से आप यहां से भी देख सकते हैं आप इस्तिमाल करा मैंने और यहां पे डाल देता हूं मैं एची अपने यह पे जाक्या है स्टूडेंट यहां पे जो मैंने वरियेवल डिक्लियर किया था वरियेवल बनाया था अबजेक्ट यहीऑ अब्जिक्ट था इस्टूडेंट तो हम कंसोल पर इसको चला लेंगे ऐसे तो यहां पर भी आ जाएगा कि एक और मेथड इसका है वो मेथड क्या करता है इस मेथड का नाम क्या है इंट्रीज अगर इस्पेलिंग मेरा गलत नहीं होगा तो चल जाना चाहिए यह क्या देता है की वैल्यू दोनों देता है एरे के फार्म में यह देखिए की वैल्यू दोन दे दिया पहले मैं यहां पे आ जाता हूँ एंट्रीज ने क्या रिटन किया की वैल्यू दोनों पर की और वैल्यू कैसे रिटन किया एरे के फार्म में इसको एक array मान लिया फिर return कर दिया और इसको भी एक array मान लिया फिर return कर दिया अगर मेरे ऐसे बोलने से समझ में ना आया हो तुम मैं एह देख लीजिए लिट ए नाम से एक array बनाया और फिर क्या किया ऐसे किया जहां पर ले लिया name इसी तरह से ओ एरे बनाया तीन ठो और फिर रिटर्न कर दिया तीन बार में वेरियेबल बना लूँगा इसी को ऐसे और यहां पर डाल दूंगा मैं mobile इसे क्यों डाल रहा हूं इस तरह से यहां पर मैं डाल दूंगा true और फिर यहां पर डाल दूंगा is active यह तो यह अलग अलग तीन ठो एरे बन गया तो यह तीनों एरे को एक साथ रिटर्न कर रहा है करेक्ट यहां पर मैं यह वन लिखता हूं इसको यह टू बनाता हूं इसको यह थ्री बना रहा हूं और फिर मैं लेट यह फोर कर देता हूं एक्वल का साइन देता हूं और इसमें क्या करूंगा एवन कॉमा एटू कॉमा एथरी कर दूंगा कि एंट्री जो रिटर्न कर रहा है वो क्या है यह फोर नाम का वेरियेबल जाता हूं मैं नीचे और कंसोल डॉट लॉट कर देता हूं इसे कमेंट कर देता हूं कुछ कोड़े क्या बोल रहा है इसको क्या तकलीफ है भाई अच्छा यहां पर यह बोल रहा है ओ सॉरी मैंने क्या कर रहा है यहां पर इकवल टू का साइन नहीं दिया है इसलिए बुरा मान गया जावाई स्क्रिप्ट तो यह देखिए मैं सारा कंसोल क्लियर कर दिया और उपर यह दो जो मैंने प्रिंट कर रहा था इस तरह से अब देखिए इसने जो है यह एंट्रीज वाला है यह एंट्रीज मेथड काल किया तो यह रिटन किया हमें और यह मैंने मैंने बनाया था वैसे इसने भी रिटन कर दिया इस तरह से ये काम करता है entries तो entries का तो मुझे उमीद है कि clear हो जाना चाहिए concept इसको मैं थोड़े देर के लिए comment करता हूं ऐसे और ये जो array बना है इसको भी मैं क्या करता हूं comment ऐसे मैं चलाता हूँ इसमें पहले एक लूप है for a in student कर दिया मैं console.log करूंगा और a को क्या करूंगा print कर दूँगा यह देखिए तो इस तरह से भी यह आप की निकाल सकते हैं foreign loop के मदद से आप यहां पे की निकाल सकते हैं अब मान लीजिए आप कि आप किसी project पे काम कर रहे हैं और जो की आ रहा है आपका जो name है mobile number है एक्टिवेट है एक की है तो यह कैसे आ रहा है वेरियेबल के रूप में करेक्ट जब वेरियेबल के रूप में नहीं आता था तो आप क्या करते थे सीधा student के साथ dot name लगा के call करते थे एक्सेस हो जाता था लेकिन रूप में आता है तो क्या करेंगे तो समस्य हो जाएगा तो इसलिए क्या करेंगे हम यहां पे कि इसक्रेंगे आईसे करेंग और ऐसे कर देंगे वेरियेबल के रूप में और इस तरह से भी हम मैं और यह देख लिए हमने सारा एक्सेस कर लिया तो की जो है रन टाइम पर वेरियेबल के माध्यम से आ रहे हैं आपके पास तो आप इस तरह से इट्रेट कर लेंगे इस तरह से इस तरह से इट्रेट हो जाया करेगा इसको भी मैं कमेंट करता हूं वेल्यू के मतब से आपने वेल्यू निकाली लिया इसको मैं एक बार अन कमेंट करता हूं